First of all, happy new year to all of you guys. Hope you all doing well in your studies. So आपको सबको पता तो है ही है कि एडवांस जो रिवाइज नोटिस आया है computer based test for various examination that will going to held on January और फेबररी के महीने में ये होने वाले हैं। बट इसमें क्या हो रहा है कि आपने शेड्यूल तो देख लिया हुआ है, बट बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज आ रही है किसके लिए, पटवारी के एग्ज़ाम के लिए, कि जो पटवारी का डेट आई है तो वही मैं कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए आया हूँ। वीडियो बनाने के वीडियो बनाने का मकसद यही है कि कुछ बच्चों की, कुछ क्या बहुत सारे बच्चों को पटवारी का जो एग्ज़ाम है उसमें क्या आ रहा है, एक छोटी सी कन्फ्यूजन आ रही है, और साथ में इसमें इलेक्शन असिस्टेंट का एग्ज़ाम भी है, तो वही चीज़ मैं क्लियर करने के लिए आया। बाकी तो आप सबको आपने एग्ज़ाम कैलेंडर तो देख ही लिया होगा, ठीक है। जैसे ये अकाउंट असिस्टेंट का जो पेपर है थर्टीथ ऑफ जैन को होने वाला है। सब सब इंस्पेक्टर जो हमारा एक्साइज का पेपर है वो फर्स्ट वीक ऑफ फेब्रवरी से स्टार्ट हो जाएगा। जो आपका अकाउंट असिस्टेंट है वो तो आपका ऑफलाइन पेपर है, O M R based paper है, right. And your sub inspector paper जो होगा वो आपका सी बी टी होगा, मीन्स ऑनलाइन पेपर होने जा रहा है। बाकी ये ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल, उसके बाद जूनियर असिस्टेंट जो अभी टाइपिंग ख़त्म हुई है, टाइपिंग टेस्ट जिन लोगों का पास हो गया हुआ है उनका जो है आपका ट्वेंटी ऑफ जैन को और ट्वेंटी और ट्वेंटी ऑफ जैन से शुरू हो जाएगा पेपर, ट्वेंटी सेकेंड तक ऑनलाइन पेपर रहेगा। तो अब बात करते हैं, पहले तो एक और चीज़ बता दूं, इलेक्शन असिस्टेंट का जो है दस तारीख को इसका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। फिर उसके बाद इलेक्शन असिस्टेंट का भी यहाँ पे डाला हुआ है पटवारी के साथ। तो बात करते हैं कि जो बच्चों को कन्फ्यूजन आ रही है, सर ये जो छः को पेपर होने जा रहा है पटवारी का, क्या इसमें आपका उर्दू का पेपर हो रहा है या दूसरा जो इसमें आपका जो जनरल नॉलेज बेस्ड पेपर है वो वाला भी है साथ में। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो साफ साफ आप आप लोगों को जो पटवारी के कैंडिडेट हैं उन्होंने Syllabus तो सबने देखा ही है, राइट। सबने I think syllabus सबने पढ़ा ही होगा इस टाइम तक, Syllabus तो आपका कवर भी हो जाना चाहिए इस टाइम तक। तो पटवारी के Syllabus में आपने देखा होगा वहाँ पे जो आपका पटवारी का Syllabus था वहाँ पे उन्होंने दो Component बनाए थे, राइट। तो वहाँ पे दो Component क्या थे, एक पूरा उसमें आपका जो General Paper था, राइट, जिसमें आपकी GK, reasoning, English and all that सारे Component उसमें कवर हो रहे थे। और नीचे एक और दिया था जहाँ पे उर्दू का पेपर लिखा हुआ था जो सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, राइट, उसको सिर्फ आपने क्वालिफाई करना है। तो वो जो पेपर है descriptive nature, working knowledge of Urdu, तो आपका जो सिक्स ऑफ फेब्रवरी को पेपर होने जा रहा है वो सिर्फ उर्दू का पेपर होने जा रहा है, ये ऑफलाइन पेपर है। तो जिन लोगों का पहले उर्दू क्वालिफाई होगा तो वही पटवारी का जो नेक्स्ट पेपर है, General Paper है, उसके लिए वो एलिजिबल होंगे गाइस, राइट। एक बार फिर से मैं बोल देता हूँ कि जो बच्चे ये जो <clears throat> 6th of Feb को पेपर होने जा रहा है। इस Urdu Paper का जो आपको Syllabus तो सबको पता है इस Urdu Paper का, तो जो इस पेपर को इस पेपर को जो बच्चा क्वालिफाई करेगा, राइट, जो बच्चा इस पेपर को क्वालिफाई करेगा सो वही बच्चा जो है नेक्स्ट स्टेज में जाएगा, राइट। नेक्स्ट स्टेज मीन्स जो आपका General Paper है, ठीक है। और आपका जो उर्दू के मार्क्स होंगे वो आपके जो फाइनल सिलेक्शन लिस्ट होगी उसमें मार्क्स उर्दू के काउंट नहीं होंगे। जो बच्चा General Paper में अच्छे मार्क्स लेगा, मीन्स कि जो भी कट ऑफ जाएगा उस कट ऑफ के अंदर अगर उसके मार्क्स होंगे तो उसकी सिलेक्शन होगी। इंटरव्यू तो नहीं है, ये आप सब लोगों को पता है। तो इसलिए ये जो आपका पेपर होने जा रहा है, जो पेपर आपका होने जा रहा है सिक्स ऑफ फेब्रवरी को, तो ये फिर से एक बार मैं बोल देता हूँ, ये सिर्फ आपका वर्किंग नॉलेज ऑफ उर्दू, सिर्फ उर्दू का पेपर होने जा रहा है। और इसका भी जो है Admit card आ जाएगा, ऑफलाइन पेपर होगा, ये ऑनलाइन पेपर नहीं है उर्दू का भी, तो ये ऑफलाइन पेपर है। तो होप आपको आपकी जो कन्फ्यूज़न थी वो क्लियर होगी। बहुत सारे तीन चार दिन से जब से ये आया हुआ है तो बच्चे कंफ्यूज हो गए थे पटवारी के पेपर को लेके, बहुत सारे मैसेजेस आ चुके हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि अब सब लोगों को क्या बोलते हैं कि हम कॉल्स तो नहीं पिक कर सकते हैं, हर एक बच्चे के मैसेज का रिप्लाई भी नहीं कर सकते, तो इसलिए एक वीडियो के ज़रिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि इस टाइम पे बहुत टाइट शेड्यूल है, तो इसलिए एक वीडियो बना के आपको बता रहा हूँ। अगर फिर भी आपको कोई भी क्वेरी है रिलेटेड टू एनी एग्ज़ाम तो you can comment in the comment box section, right. तो uh, एक और चीज़ मैंने देखी यहाँ पे, सब इंस्पेक्टर का जो पेपर है वो आपका फिफ्टींथ ऑफ फेब को होने जा रहा है और ये भी आपका ऑनलाइन पेपर है। और लास्ट पेपर जो है जो इस सीरीज़ का वो आपका जूनियर इंजीनियर जेई का पेपर है, राइट। और सब इंस्पेक्टर वाले बच्चे भी थोड़े से वो हो गए हुए हैं, स्ट्रेस आउट हो चुके हुए हैं, तो इसलिए स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब जैसे एक और चीज़ मैं बता दूँ, जैसे सब इंस्पेक्टर का पेपर है तो ये जो पेपर है ये सबके लिए हो रहा है, सिर्फ एक बच्चे एक पर्टिकुलर कैंडिडेट के लिए नहीं है। तो ये जो डेट आई है फिफ्टींथ ऑफ फेब्रवरी को सबकी, अब जैसे कुछ बच्चे होंगे उनका है कि हाँ पहले की तैयारी करी हुई है, जो अभी नए बच्चे इस फील्ड में आ रहे हैं तो सबके लिए पेपर हो रहा है। तो इसलिए जितना हो सकता है आप Syllabus कवर करें और अच्छे से उसको प्रॉपरली पढ़ें, ताकि आपका सिलेक्शन होने के चांसेस, क्योंकि इसका कट ऑफ तो इतना ज़्यादा तो नहीं जा पाएगा, क्योंकि सब बच्चे जो हैं, बहुत सारे बच्चे जो हैं नए बच्चे आ रहे हैं और Syllabus जो है सब इंस्पेक्टर का दैट इज़ वेरी वास्ट, बहुत ज़्यादा वास्ट है वो आपका, it's like K S prelim syllabus है, राइट। तो इसलिए आराम से पढ़े, कोई इशू नहीं है, बट पढ़ते रहें, स्टडी करते रहें, मेहनत करते रहे, आपको मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा। सो, अगर अभी भी किसी को डाउट है किसी भी चीज़ को लेके तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें और वीडियो को शेयर करें, ताकि ये जो कन्फ्यूज़न है और बाकी लोगों की भी जो कन्फ्यूज़न है वो भी क्लियर हो जाए। तो और बाकी ये जो छोटे मोटे एग्ज़ाम है तो ये लास्ट के कुछ एग्ज़ाम है, तो आपका ये पूरा जो आ, क्या बोलते हैं, जो अभी नया पेपर्स का <clears throat> JKSSB ने ये नोटिस निकाला है, तो इसका लास्ट पेपर जो होने जा रहा है वो आपका फोर्थ ऑफ फेब्रुअरी को होने जा रहा है, राइट। सो तैयारी करें। और एक और चीज़ मैं आप सब लोगों को बता दूं कि जितना हो सके इस टाइम पे कोविड जो है ऑन इट्स पीक फिर से शुरू होने हो रहा है, तो इसलिए जितना हो सकता है घर पे ही बैठे, घर पे बैठ के तैयारी करें। अगर लाइब्रेरी ज्वाइन की है तो वहाँ पे ज्वाइन करें, प्रॉपर प्रिकॉशंस लें, ताकि इस टाइम का जो ये टाइम है बहुत हाई टाइम है। इस टाइम में अगर आप बीमार हो गए तो आपकी जो प्रिपरेशन है वो हंड्रेड एंड टेन परसेंट जो है प्रिपरेशन में आपको क्या होगा, बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए अपना भी ध्यान रखें और अपनों का भी ध्यान रखें। So thank you for watching, have a nice day, be safe and stay at your home. Bye, take care.